हेलो फ्रेंड्स, मैं अंजना आपका स्वागत करती हूँ और मैं बोल रही हूँ ANJANA'S LIFESTYLE से। फ्रेंड्स, अब देखिए हमारे टमाटर में भी छोटे छोटे से टमाटर लग गए हैं और एक क्यारी नुमा वाले जो हमारे ग्रो बैग हैं उसमें ब्रोकली लगाए थे, तो अब ब्रोकली का भी ग्रोथ देख रहे हैं, बहुत अच्छा ब्रोकली का ग्रोथ है। और आप देख रहे हैं इसके नीचे वाले पत्ते गोल गोल हो रहे हैं, इसका मतलब अब इसमें हेड बनना शुरू हो गया है। तो आज थोड़ी सी हार्वेस्टिंग कर ले रहे हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं बैगन की हार्वेस्टिंग से। फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारे गार्डन में मात्र तीन पौधे बैगन के हैं और हार्वेस्टिंग हम तीन पौधे से ही करते हैं। अभी फिर छोटे-छोटे से लगाए हैं, लेकिन अभी वो बहुत छोटे हैं। और इसका आप साइज़ भी देखिए कितना अच्छा साइज़ है। आप कभी भी सब्जी लगाइए, जैसे बैगन, टमाटर, तो 18 बाई 18 के ग्रो बैग में लगाएंगे तो आपका बहुत अच्छा आपके प्लांट्स का ग्रोथ भी होगा और आप उसमें फल भी बहुत सारे लगेंगे और आपकी हार्वेस्टिंग भी अच्छी होगी। तो जब हम मेहनत करते हैं, हम गार्डनिंग करते हैं और मेहनत करते हैं, तो हम छोटे पॉट्स में भी तो उतना ही मेहनत करते हैं। अगर हमें लेना है तो हम 18 बाई 18 का ग्रो बैग लें तो सबसे अच्छा उसमें होता है। जैसे बैगन, टमाटर, सिंगरी वगैरह सबके लिए। उसी में जो बेल वर्गीय सब्जी होते हैं उनके लिए आप 24 बाई 24 का ग्रो बैग लीजिए, तो 24 बाई 24 में उनके ग्रोथ अच्छे होते हैं और इसमें फल अच्छे लगते हैं। फ्रेंड्स, मैं भी टमाटर लगाए हुई हुई हूँ 12 बाई 12 के ग्रो बैग, वो भी सीमेंट वाले में, पर हमारे पास थे तो मैं उनको फेंक तो नहीं सकती हूँ, तो उसी में लगा देती हूँ। पर जो बड़े में लगाते हैं उसमें जितने फल निकलते हैं उससे कम फल निकलते हैं छोटे वाले में, और उसके साइज़ भी छोटे-छोटे होते हैं। तो अब बारी आ गई सिंगरी की। अब हम सिंगरी की भी हार्वेस्टिंग कर लें। सिंगरी भी आप देख रहे हैं, सिंगरी तो सदाबहार है। हम छोटे परिवार हैं तो 4-5 पौधे लगाए सिंगरी, तो बहुत अच्छी हार्वेस्टिंग होगी। और हमारा तो आप देख रहे हैं दो ही पौधे हमारे गार्डन में हैं सिंगरी के, और आप हार्वेस्टिंग भी फ्रेंड्स देख रहे हैं। हम कोई ऐसा सब्जी ज़्यादा पौधा नहीं लगाएंगे जो ज़्यादा हार्वेस्टिंग नहीं हो। हम लगभग सब पौधे अगर दो चार दो चार लगा लें तो छोटे परिवार के लिए बदल बदल के सब्जी मिलती रहेगी और हमारी गार्डनिंग भी अच्छी होगी। हम बैगन ही लगाए तो 10 पौधे बैगन लगा लें, सिंगरी ही लगाए तो 10 पौधे सिंगरी लगा लें, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर वैसे लगाएंगे तो आपको बहुत तरह की वैरायटी सब्जी की नहीं होगी।
और हम छत पे गार्डनिंग करते हैं तो हमारा रहता है जो हम सब तरह की सब्जियाँ ले इसमें, तो दो चार पौधे ही हम लगाते हैं। टमाटर के थोड़ा सा ज़्यादा पौधे लगा लेते हैं क्योंकि टमाटर हम बारह बाई बारह वाले पॉट्स में ही ज़्यादातर मेरा रहता है, तो उसमें थोड़ा सा ज़्यादा लगाते हैं। और देखिए सिंगरी इतनी हार्वेस्टिंग हो गई। और ये बैगन, फ्रेंड्स बैगन का आप शाइन देखिए कितना अच्छा शाइन करता हुआ आप सब्जी रहता है हमारे गार्डन का, क्योंकि बिल्कुल ऑर्गेनिक सब्जी होता है। और हमारी अब सेम की बारी है और सेम देखिए ये दो दूसरी बार मैं हार्वेस्ट कर रही हूँ और अच्छे सेम भी निकल रहे हैं। मैं तो हटाने की ही उम्मीद में थी जो इसको हटा देते हैं, क्योंकि इतने सारे ब्लैक एफिड्स का इस पर अटैक हो गया था जो हमें लग रहा था जैसे सारे प्लांट्स हमारे ख़राब हो जाएंगे। हम गार्डनिंग करते करते कुछ हमें अनुभव भी होता है। मैं मेरे गार्डन से पहली बार सेम की हार्वेस्टिंग हम सेम हम पौधे लगाए हैं और पहली बार हार्वेस्टिंग कर रहे हैं। पिछले बार भी इतने सारे एफिड्स हुए कि डर से हम हटा ही दिए जो हमारे सारे पौधे ख़राब हो जाएंगे, पर इस बार मैं रखे रही। तो जब भी सीज़न चेंज हुआ, अब थोड़े से ठंड ज़्यादा हैं, जब गर्मी से ठंड की ओर जब हम गए तो सीज़न चेंज में ब्लैक एफिड्स का बहुत सारा अटैक हुआ। हमने ये अनुभव किया जो उसी समय ब्लैक एफिड्स का ज़्यादा अटैक हुआ। अब ठंडे बढ़ गए हैं तो कहीं कोई ब्लैक एफिड्स नहीं दिख रहा है, तो उस समय हम नीम ऑयल वगैरह का हम भी स्प्रे किए उस पर, लगातार तीन से चार बार किए फ्रेंड्स, तो उसमें उसके पत्ते पीले हो गए। तो एक फ्रेंड्स का भी कमेंट्स आया था जो उनके पत्ते पीले हो रहे हैं, तो हो सकता है आप भी ज़्यादा बार इंसेक्टिसाइड रख के स्प्रे की होंगी, तो ऐसा भी हो सकता है। तो उसके बाद तो जब हमारे पत्ते पीले हो गए तो बिल्कुल सादे पानी से स्प्रे करके हम ब्लैक एफिड्स को हटाए। और आप हार्वेस्टिंग देख रहे हैं हमारे पौधे से सेम की हार्वेस्टिंग हो रही है। ये दूसरी बार मैं हार्वेस्टिंग कर रही हूँ और इसके इतने गाढ़े हरे रंग के सेम हैं जो पत्ते में ही छुप जा रहे हैं, तो बहुत सारे छुपे छुपे से दिखाई देते हैं। और फ्रेंड्स ऐसा नहीं है, साइज़ भी आप देख रहे हैं बिल्कुल मार्केट में जैसा मिलता है वैसा ही साइज़ होता है, कहीं ऐसा नहीं है जो छोटा छोटा साइज़ होता है। अब आ, अब हम साग तो भी हमारे गार्डन में सदाबहार है, साग से तो समझिए जो मैं इसको सधा रही हूँ सा, साग को, बहुत सारे साग हमारे गार्डन में निकल जाते हैं।
और बिल्कुल रूट सहित हम हटाते हैं, कहीं कोई हम ऐसा नहीं है जो ऊपर से ही काट देते हैं, बिल्कुल रूट सहित हट, हटाने पर भी बहुत सारे साग निकलते हैं। और इतने फ्रेश ताज़े साग देख के लालच लगता है। और देखिए कितने सारे, कितने हरे भरे साग हैं। और मेरी हार्वेस्टिंग फ्रेंड्स देखिए, अगर मेरा मेहनत अच्छा लगे फ्रेंड्स तो आ लाइक कीजिए, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।